दलहनी फसलों में अहम स्थान रखने वाले चना की खरीद में इस साल मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र ने दूसरे सभी सूबों को पछाड़ दिया है। कई राज्यों में रिकॉर्ड खरीद के बावजूद अभी सरकार लक्ष्य को पूरा नहीं कर पाई। इस साल अब तक चने की कुल खरीद पच्चीस लाख बानवे हजार मीट्रिक टन हो चुकी है, जबकि टारगेट उनतीस लाख मीट्रिक टन खरीद का रखा गया था, यानी इस साल तय किए गए टारगेट का सिर्फ नवासी फीसद चना ही खरीदा गया है। वहीं एक रिसर्च रिपोर्ट के मुताबिक 1 मार्च से 31 अगस्त 2022 के दौरान मंडियों में चने की आवक पिछले साल की समान अवधि की तुलना में 15 फीसद अधिक रही है और यह उन्नीस लाख सात हजार मीट्रिक टन दर्ज की गई है। महाराष्ट्र में चने की खरीद लक्ष्य के अठानवे फीसदी तो गुजरात में 104 फीसदी तो मध्य प्रदेश में बानवे फीसदी और राजस्थान में 50 फीसदी तक पहुँच गई है। वहीं इस साल मध्य प्रदेश में सबसे अधिक आठ लाख दो हजार मीट्रिक टन चना खरीदा गया है, जबकि महाराष्ट्र में सात लाख साठ हजार मीट्रिक टन चने की खरीद की गई है और इस साल अब तक गुजरात में पाँच लाख उनसठ हजार मीट्रिक टन चने की खरीद पूरी हो चुकी है, जबकि राजस्थान में दो लाख निन्यानवे हजार मीट्रिक टन चना खरीदा गया है और वहीं कर्नाटक में चौहत्तर हजार मीट्रिक टन चने की खरीदी सरकार द्वारा की गई है, जबकि आंध्र प्रदेश में अब तक बहत्तर हजार मीट्रिक टन चना खरीदा जा चुका है और उत्तर प्रदेश में चने की सरकारी खरीद छब्बीस लाख पैंतालीस हजार मीट्रिक टन तक पहुँच चुकी है। दरअसल इन सभी सूबों में चने की सरकारी खरीद का कार्यक्रम अब पूरा हो चुका है। केंद्रीय कृषि मंत्रालय के चौथे अग्रिम अनुमान के मुताबिक देश में चना उत्पादन सालाना आधार पर पंद्रह दशमलव चार फीसदी की बढ़ोतरी के साथ एक सौ सैंतीस लाख पाँच हजार मीट्रिक टन होने का अनुमान है। राज्यवार बात करें तो गुजरात में चना उत्पादन उनचास फीसदी बढ़कर इक्कीस लाख चार हजार मीट्रिक टन होने का अनुमान है और राजस्थान में चना उत्पादन बीस फीसदी बढ़कर सत्ताईस लाख दो हजार मीट्रिक टन होने का अनुमान लगाया गया है, जबकि महाराष्ट्र में चने का उत्पादन पंद्रह फीसदी बढ़कर सत्ताईस लाख छह हजार मीट्रिक टन रह सकता है। चने की दलहनी फसलों में अहम स्थान है, इसमें 40 परसेंट से ज़्यादा इसी की हिस्सेदारी है और चने का उत्पादन लगातार बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है, जिसकी वजह से इसके आयात में करीब 31 परसेंट की कमी देखने को मिली है। अपना देश अभी तक दलहन फसलों के मामले में आत्मनिर्भर नहीं है। हम सालाना लगभग दस हजार करोड़ रुपए की दाल इंपोर्ट करते हैं, इसीलिए सरकारी दलहनी फसलों की बुआई के लिए प्रोत्साहन दे रही है और चने का MSP बावन सौ तीस रुपये प्रति क्विंटल तय किया गया है, जबकि कई सूबों में किसानों को इससे कम दाम मिल रहा है। Bureau report, market times TV.